Hello everyone and welcome back to the channel. और आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ट्वेंटी ट्वेंटी टू में रिसेंटली लॉन्च हुई, अभी कल परसों में लॉन्च हुई है Hyundai Venue। तो इसका फेसलिफ्ट आ चुका है, बहुत टाइम से मार्केट में होल्ड पे था, तो बंदे जो दीवाने थे इस गाड़ी के वो कोई और प्रोडक्ट नहीं ले रहे थे, इंतजार कर रहे थे इसका कि भाई कब वेन्यू आए कब वेन्यू आए। पर्सनली मुझे भी काफ़ी पसंद है गाड़ी, तो अब आ चुकी है और ये है इसका एस एक्स वेरिएंट पेट्रोल में। तो ये आपको ऑफर क्या कर देता है, इन सभी चीज़ों के बारे में बातचीत करेंगे। उससे पहले Special thanks Himgiri Hyundai को, जो कि गुड़गांव में लोकेटेड है शोरूम। अगर आप प्लान कर रहे हो कोई भी ऐसा प्रोडक्ट कि हाँ भाई हमें Hyundai का प्रोडक्ट लेना है और हम गुड़गांव के आसपास से देख रहे हैं, तो आप डेफिनेटली कॉल कर सकते हो। नंबर आपकी स्क्रीन पे ब्लिंक कर रहा है और आप बेझिझक आओ शोरूम पे भाई, मतलब एक असिस्ट करने का तरीका बहुत वेलकमिंग है। मतलब आते ही आपको ऐसे ट्रीट किया जाएगा भाई you are special, तो स्पेशल वाली फील आनी चाहिए भाई। तो ये शोरूम शोरूम पे भी डिपेंड करता है। तो यहाँ का माहौल बहुत अच्छा लगा मुझे, लिटरली काफ़ी अच्छा था। और केबिन वाइज भी गाड़ी की बातचीत कर रहा हूँ अभी, केबिन वाइज भी गाड़ी मतलब काफ़ी रिफ्रेशिंग सी फील हो रही है। तो अगर आप प्लान कर रहे हो तो आप डेफिनेटली चेकआउट कर सकते हो। कुछ गाड़ी की चाबियां इस तरीके की आपको दो स्मार्ट कीज यहाँ पे देखने के लिए मिलती हैं। और फील वाइज और ग्रिपिंग वाइज होल्ड करने में आपको जो चीज़ फील होगी वो है औसम। मतलब काफ़ी ऐसा मैटी सा टेक्सचर है, तो चाबी हाथ में काफ़ी अच्छी लगती है। और ये आप देख सकते हो थोड़ा एल्यूमिनियम जैसी फील भी देती है। यहाँ पे तीन कंट्रोल्स आपको मिलते हैं डोर्स को लॉक करने के लिए, अनलॉक करने के लिए, और यहाँ से अपना बूट आप रिलीज कर सकते हो। अनलॉक हो जाएगा, वो मैनुअली आपको खोलना पड़ेगा। अभी कीलेस एंट्री ऑफर करते हो तो आप यहाँ पे रख सकते हो इसे साइड में। और यहाँ पे एक बार इसे प्रेस करोगे तो स्टीयरिंग अपना अनलॉक हो जाएगा। इंफोटेनमेंट सिस्टम यहाँ पे ऑन हो जाता है, मतलब आप इस सिचुएशन में यहाँ पे गाने वाने आप प्ले कर सकते हो। और सेकंड टाइम जब इसे ऑन कर देते हो, ये देखो कुछ इस तरीके से ग्लो हो जाता है यहाँ पे क्लस्टर, और काफ़ी शानदार लगता है। मतलब ये चीज़ डिमांड थी यहाँ पे कि अब सारी चीज़ें डिजिटल होनी चाहिए इसके अंदर, और काफ़ी अच्छा लग रहा है। मतलब ऐसा एकदम ब्राइट नहीं है तो काफ़ी एम्बियंस सा लग रहा है एकदम कि हाँ भाई आपको इरिटेट नहीं करेगा, बार बार नज़र इस पर नहीं जाएगी, बिल्कुल एकदम होल्ड सी सिचुएशन में। कलर काफ़ी मीडियम, मतलब एकदम बहुत सॉफ्ट तरीके के कलर है, तो प्यारा लग रहा है। सामने से क्लस्टर भी है, तो ये है, मतलब जिनको डिजिटल पसंद है तो उनको तो एक बार में पसंद आ जाएगा।
तो ये है। और यहाँ पे है बीच में एम I D, अब ये लगा लो एस एक्स वेरिएंट है, बस इसके अंदर व्हील वगैरह हैं, ये छोटी छोटी चीज़ें नहीं आती हैं। बाकी गाड़ी से रिलेटेड आपको सभी जानकारियाँ जो है यहाँ पे आपको देखने के लिए मिलती रहेंगी, जो कि आप यहाँ से कर सकते हो चेंज। इवन यहाँ पे देखो नेविगेशन भी है, ये भी है, कंपास भी, तो आपको डायरेक्शन भी यहाँ पे पता चलती रहेगी, आउटसाइड टेम्परेचर कितने किलोमीटर चली है, ये सारी चीज़ें यहाँ पे आपको पता चलती रहेंगी। और ये देख लो पूरा ग्लो होने के बाद ऐसा लगता है। और जो ड्राइवर साइड जो है पावर विंडो है ये इल्यूमिनेटेड भी मिलती है। तो ये छोटी छोटी चीज़ें आपको बता रहा हूँ मैं यहाँ पे अभी। ये है कुछ यहाँ पे है इंजन स्टार्ट स्टॉप बटन, ये आप देख सकते हो, ये थोड़ा सा चेंज हुआ है यहाँ पे, अब थोड़ा बढ़िया सा लग रहा है देखने में, मतलब सही जा रहा है इसके साथ। ट्रैक्शन कंट्रोल बटन है, लाइट लेवलिंग डायल है, और एसी वेंट्स वगैरह वैसे ही हैं जैसे पहले थे। डुअल शेड केबिन थीम है, सीट ये फैब्रिक हो चुकी है यहाँ पे। और ये फाइव स्पीड का मैनुअल गियर बॉक्स है यहाँ पे, ऑटोमेटिक क्लाइमेट कंट्रोल है, यू एस बी का पोर्ट है, ट्वेल्व वोल्ट का चार्जिंग सॉकेट भी है, और एक टाइप सी पोर्ट भी यहाँ पे है। और यहाँ पे वायरलेस चार्जिंग का सपोर्ट भी आपको मिल जाता है, ये चीज़ जो आप देख रहे हो वायरलेस चार्जिंग है। और यहाँ पे स्पेस वगैरह भी है, ये आप देख सकते हो। ये है कुछ स्टीयरिंग व्हील, ये मेरे हिसाब से पहले हो चुका था अपडेट फेसलिफ्ट से पहले ही। तो ये है लेदर रैप है, और क्या मस्त लगता है भाई, होल्ड करने में काफ़ी मस्त है पूरी, मतलब। और जो चीज़ शोरूम से कंपनी से आती है ना, उसका तो मज़ा ही कुछ और है। और यहाँ पे है वॉइस कमांड वाला फीचर है, मोड सेलेक्टर बटन, जो कि बेसिक सी चीज़ें हैं वो यहाँ पे आपको मिलते हैं कुछ इस तरीके की। यहाँ पे एम I D के कंट्रोल है, क्रूज कंट्रोल नहीं है इसके अंदर एस एक्स वेरिएंट में। इधर की साइड अपने वाइपर्स के कंट्रोल ये आप देख सकते हो। और यहाँ है हेडलैम्प्स और इंडिकेटर्स के कंट्रोल, ऑटोमेटिक हेडलैम्प्स हैं इसके अंदर। और इसकी एडजस्टमेंट की बात करें स्टीयरिंग व्हील की, तो ये टिल्ट है, टेलीस्कोपिक नहीं है, टिल्ट है बट, तो टिल्ट मिल जाता है। हैंड ब्रेक अपना सिल्वर टिप के साथ, एक डिसेंट सी स्पेस मिल जाती है इसके अंदर, मतलब नॉर्मल सी स्पेस है। और ये मैंने आपको दिखा दिया, बट ये बेज और ब्लैक का कॉम्बिनेशन जो इसमें है ये लग बहुत अच्छा रहा है कुल मिला के जो चीज़ है। और यहाँ पे है ग्लो बॉक्स जो कि आपको कूल्ड मिलता है। बेसिक सी सारी चीज़ें आपको बता दूंगा इस वीडियो में ना, कि आपको एक आइडिया लग जाएगा कि हाँ भाई क्या है इसके अंदर। तो यहाँ पे वेंट मिरर है, एयरबैग की बैजिंग भी है, एक स्मार्ट I R V M है ब्लू लिंक टेक्नोलॉजी के साथ। और यहाँ पे टिकट होल्डर की प्लेसमेंट मिलती है इधर की साइड। येलो कलर की रीडिंग लाइट है कुछ इस तरीके की, अब देख लो आप केबिन, और क्या ब्राइट लाइट है, ये आपको एक आइडिया लग ही गया होगा यहाँ पे। तो ये है माइक की प्लेसमेंट है यहाँ पे। और ये है यहाँ पे सनरूफ जो कि इसमें पहले भी आती थी। कुछ चीज़ें हटा दी हैं इसमें से, जैसे कि अब इसके अंदर मतलब अलॉयज नहीं आते हैं, वो तो मतलब उससे पहले भी नहीं आते थे, बहुत पहले जब लॉन्च हुई थी तभी तभी आए हैं। उसके बाद जो इसका एक फेस लिफ्ट आया था हल्का सा, जिसमें व्हील वगैरह हटा दिए थे।
तो तभी हट गए थे। तो ये है यहाँ पे टच स्क्रीन का इंफोटेनमेंट सिस्टम है जो कि एंड्रॉइड और एप्पल कारप्ले को सपोर्ट करता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। अभी सीट ये मैं अपनी हाइट के हिसाब से कर लेता हूँ एडजस्ट। और अभी आपको पीछे की ओर दिखा देता हूँ स्पेस वगैरह की, पीछे क्या स्पेस बन पाती है। वैसे फील मस्त है, मस्त लगती है गाड़ी। यहाँ से बॉन्ड वगैरह भी क्लियर दिख रहा है अपना। और मतलब एक बॉडी लैंग्वेज इसकी थोड़ी ऐसी लगती है कि हाँ भाई स्क्वायर सी कि हाँ एकदम प्रॉपर गाड़ी सी लगती है, ज़्यादा ऐसे फैली फैली सी नहीं है, कहीं से भी सिटी के मतलब की गाड़ी लगती है, बहुत बढ़िया गजब की। तो ये है पूरा सीन। अभी चलते हैं पीछे। सेम ही केबिन थीम है वैसे। ये जो कुछ भी है पावर विंडोज़ के कंट्रोल है यहाँ पे, चारों पावर विंडोज़ के अपने ओ आर वी के कंट्रोल है यहाँ पे। एक सेकंड फ्लैश ऑन करके देखो, देखो यहाँ से देखो, ये देखो डोर्स लॉक अनलॉक करने के लिए बटन है, अपने ओ आर एम से जो फोल्ड अनफोल्ड आप कर सकते हो, एडजस्ट कर सकते हो। स्पीकर ट्विटर की प्लेसमेंट है यहाँ पे, और यहाँ है स्पीकर की प्लेसमेंट, बोतल होल्डर की प्लेसमेंट भी है, और ये डुअल शेड में है वैसे, बेज एंड ब्लैक। तो ये है आपका पीछे वाला डोर पैनल, ये भी फुल अपना वही डुअल शेड में। और ये कुछ ज़्यादा ही मतलब ऐसा ब्राइट ब्राइट सा एकदम कलर ना। पावर विंडो की कंट्रोल है यहाँ पे। और स्पेस दिखा देता हूँ आपको, जल्दी जल्दी कर देता हूँ कवर ताकि मुझसे पहले और कोई ना आ जाए भाई यहाँ पे, तो दिक्कत हो जाएगी, फिर बार बार निकलना उतरना पड़ता है, कंप्लीट होने में टाइम लगता है वीडियो को। सिल्वर का डोर लीवर है और थर्ड एक नंबर की मस्त है बिल्कुल। यहाँ पे येलो लाइट मिलती है पीछे वाली रो के लिए भी। और भाई क्या आय हाय क्या मस्त कंफर्ट है भाई पीछे वाली सीट का। ये है कुछ स्पेस अंदर की साइड, थोड़ी सी स्कूप सीट्स मिलती हैं आपको, तो आपका जो नी एरिया है वो आपको थोड़ा सा एक्सटेंड होके यहाँ पे मिल जाता है। और भाई थाई रूम वगैरह आगे आप देख सकते हो, पाँच नौ मेरी हाइट और गजब की स्पेस मिलती है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। यहाँ पे ए सी वेंट्स हैं पीछे। और इस बार कमाल की बात, यहाँ पे दो टाइप सी पोर्ट्स आपको मिलते हैं, पॉकेट मिल जाती है यहाँ पे, बट यहाँ पे नहीं है, ड्राइवर साइड पॉकेट नहीं है, ये पैसेंजर साइड आपको पॉकेट मिलती है यहाँ पे। और यहाँ पे एक दो तीन चार एडजस्टेड हेड रेस्ट हैं, एक आर्म रेस्ट भी है, दो कप होल्डर के साथ। और क्या मतलब एकदम पोजीशनिंग बहुत बेस्ट कर रखी है, आप बिल्कुल एकदम रिलैक्स होके जाओगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं रहेगी यहाँ पे। और यहाँ पे एक दो तीन ग्रैब हैंडल्स भी मिलते हैं अपना कोट वगैरह टांगने के लिए, यहाँ पे हुक्स भी मिल जाते हैं। और पीछे से आप देख लो नई वाली वेन्यू का कुछ हिसाब किताब ऐसा है।
और अभी इस गाड़ी के फ्रंट प्रोफाइल की हम बात करते हैं तो सामने से इस बार आप देख सकते हो काफ़ी बोल्ड सी प्रोफाइल इस गाड़ी को देखने के लिए मिलती है। जैसा कि Hyundai की पैलिसेड आती है, इंडिया में नहीं आती है, बाहर की आती है, इंडिया से बाहर, तो वैसी सी कुछ ग्रिल इसको देखने के लिए मिलती है यहाँ पे। और सामने से बात करें तो यहाँ पे मिलते हैं अपने इंडिकेटर्स, उन्हीं के नीचे projector base headlamps, white light आपको ऑफर करते हैं, डी आर एल्स मिल जाते हैं चारों तरफ। और यहाँ पे मिलती है ब्लैक क्रोम ग्रिल, काफ़ी ज़्यादा मल्टी डॉटेड और काफ़ी ज़्यादा बोल्ड स्टांस देती है इस बार। मतलब पीछे की टेल लाइट्स और आगे से थोड़ी सी रिफ्रेशमेंट इस गाड़ी को मिली तो उसकी वजह से काफ़ी ज़्यादा बोल्ड लगती है आगे से भी और पीछे से भी।
और साइड प्रोफाइल की बात करें तो डायमेंशंस आपकी स्क्रीन पे है, तो आप देख सकते हो कितनी लंबी ऊंची चौड़ी आपको देखने के लिए मिलती है गाड़ी। गाड़ी के डायमेंशंस आपकी स्क्रीन पे हैं। अभी टायर सेक्शन की बात करें तो यहाँ पे गुडईयर के टायर से आपको ऑफर करती है, जैसे कि आप देख सकते हो गुडईयर के टायर मिलते हैं। और टायर सेक्शन की बात करें तो one ninety five sixty five R fifteen पंद्रह इंच के कुछ ऐसे मिलते हैं। स्टील व्हील, व्हील कैप्स आपके सामने हैं, आगे डिस्क पीछे ड्रम ब्रेक्स आपको ऑफर होते हैं इसके अंदर। और अभी और साइड सेक्शन में आए तो फिर आ जाते हैं अपने ओ आर वी एम, जो कि बॉडी कलर्ड मिलते हैं इंडिकेटर्स के साथ, जो कि अंदर से ही फोल्ड अनफोल्ड एडजस्ट हो जाते हैं। यहाँ पे डोर अपने जो डोर हैंडल्स हैं ये भी बॉडी कलर्ड मिलते हैं। यहाँ पे ड्राइवर साइड आपको अपना रिक्वेस्ट सेंसर भी देखने के लिए मिल जाता है, को पैसेंजर साइड नहीं आता है। और पीछे से देखो, पीछे से जो मेन चीज़ चेंज हुई है वो है इसकी टेल लैम्प्स। काफ़ी ज़्यादा बोल्ड प्रोफाइल इस गाड़ी को दे देते हैं इस बार ये। और ऊपर की साइड से दिखाएं तो ऊपर से आपको सनरूफ मिलती है, जो कि पहले भी आती थी इसके अंदर। रूफ रेल्स मिल जाती हैं जो कि सिल्वर कलर की मिलती हैं। अभी शोरूम के अंदर ये आपको थोड़ी सी ऐसी लग रही होगी, कलर ज़्यादा ब्राइट नहीं कर रहा है, बट धूप के अंदर देखोगे तो भाई बहुत ज़्यादा शाइन करता है कलर ये। और यहाँ पे है शार्क फिन एंटेना और स्पॉइलर है। और स्पॉइलर पे अपना स्टॉप लैम्प नहीं मिलता है, ये मिलता है अपना विंडो के अंदर ही। डिफॉगर मिल जाता है, वाइपर नहीं आता है इसके अंदर। और ये नए मिलते हैं अपना टेल लैम्प्स, जो कि काफ़ी थ्री डी पैटर्न टाइप आपको देखने के लिए मिलते हैं और काफ़ी ज़्यादा मस्त भी लगते हैं। जब जलते हैं तो ये एकदम ब्राइट लाइट ही आपको ऑफर करते हैं। तो ये है कुछ इस तरीके का। और दोनों लाइट जो हैं आपस में मर्ज हैं तो रात के टाइम और ज़्यादा इंटरेस्टिंग लगती है। Hyundai का लोगो है, वेन्यू की बैजिंग है। और इस साइड से देखोगे तो आपको यहाँ पे मॉडल एस एक्स की बैजिंग देखने के लिए मिल जाती है। यहाँ पे है रिफ्लेक्टर, उसी के नीचे रिवर्स लाइट देखने के लिए मिलती है। और और यहाँ है नंबर प्लेट की प्लेसमेंट, और इसी के ऊपर यहाँ पे अपना रिवर्स कैमरा की प्लेसमेंट भी आपको मिलती है। अभी ऐसा दिखेगा नहीं आपको, बट ये है रिवर्स पार्किंग कैमरा, जिसकी प्लेसमेंट नंबर प्लेट के ऊपर ही आपको देखने के लिए मिलती है। तो अभी बूट की बात करें तो यहाँ पे तीन सौ साढ़े तीन सौ लीटर्स के आसपास का Boot Space आपको देखने के लिए मिल जाता है। मैग्नेटिक बटन मिलती है, इसको आप इजीली ओपन कर सकते हो। तो अभी एक सेकंड फ्लैश ऑन कर लेते हैं। तो ये पहले देख लो, यहाँ पे बूट लैम्प भी देखने के लिए मिलता है। पहली बात यहाँ पे टूल किट वगैरह सारी चीज़ें पड़ी हुई हैं। और अभी आपको दिखाते हैं स्पेयर व्हील, तो ये भी सेम ही देखने के लिए मिलता है। गुडियर का टायर मिलता है और वही टायर सेक्शन आपको यहाँ पे भी देखने के लिए मिलता है। One ninety five sixty five R fifteen, पंद्रह इंच का वही सेम स्टील व्हील मिलता है। टूल किट वगैरह इसके साथ सारी चीज़ें आपको मिलती हैं। और ये है कुछ इसकी प्रोफाइल। यहाँ पे पार्सल ट्रे भी आपको मिल जाती है। और पीछे से देख लो कुछ ऐसा दिखता है व्यू। और एक सेकंड इसे बंद कर लेते हैं। तो अभी गाड़ी के इंजन कंपार्टमेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको मिलता है ग्यारह सौ सत्तानवे सीसी का फोर सिलेंडर petrol इंजन, जो कि इक्यासी बी एच पी प्रोड्यूस करता है और एक सौ तेरह एन एम का इसमें आपको टॉर्क देखने के लिए मिलता है। बारह से सोलह तक की माइलेज आप मान के चलो पैंतालीस लीटर्स के फ्यूल टैंक से। इंसुलेशन पैडिंग नहीं मिलती है बोनेट के नीचे। बाकी इंजन कंपार्टमेंट काफ़ी क्लीन मिलता है। और ये देखो कुछ क्या मस्त लगते हैं ब्लैक स्टांस।
और अभी गाड़ी की पूरी प्रोफाइल आपके सामने है, तो देख लेना कैसी लगी आपको वीडियो, बताना कमेंट्स में। इस गाड़ी को लेकर आपकी क्या राय है वो ज़रूर बताना। ये नया फेसलिफ्ट आपको कैसा लगा इस गाड़ी का और क्या वैल्यू फॉर मनी आप इसे समझते हो। और अगर आप गुड़गांव से देख रहे हो या फिर दिल्ली एन सी आर के आसपास से देख रहे हो तो नंबर दिया हुआ है डिस्क्रिप्शन में, आप बेझिझक कॉल कर सकते हो। अगर इस गाड़ी पर टेस्ट ड्राइव चाहिए आपको या फिर अच्छे अच्छे ऑफर चाहिए तो आप बेझिझक कॉल कर सकते हो। और हम फिर मिलते हैं इस वीडियो में। Bye bye.